नमस्कार, आशा करता हूं कि आप लोग ठीक हो। After the huge success of KGF chapter two, RRR और Pushpa द राइज, इन तीनों फिल्मों की कामयाबी के बाद क्या हम ये मान ले कि Bollywood का सुपड़ा साफ हो चुका है? Bollywood की जो एक मोनोपोली थी वो धरास्त हो चुकी है। जिस तरीके से बाहर की पिक्चरों को हॉलीवुड की फिल्म से कहा जाता है, वैसे ही इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को Bollywood की फिल्म कहा जाता था, लेकिन अब वो नज़रिया बदल चुका है। अब रीजनल सिनेमा जो है Bollywood की जगह लेता जा रहा है, साउथ इंडियन सिनेमा जो है बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ता जा रहा है। क्या Bollywood का अब एंड हो चुका है? करेंगे इस वीडियो में बात अच्छे से, इस वीडियो को पूरा देखना एंड तक। शुरुआत से शुरू करते हैं। Bollywood ने कभी भी साउथ इंडियन एक्टर्स को या साउथ इंडियन फिल्मों को अपने गले नहीं लगाया। हमेशा से Bollywood ने अपनी मोनोपोली दिखाई है, अपना एक वो घमंड दिखाया कि हम ही हम हैं, बाकी सब पानी कम है। लेकिन अब जब वो देख रहे हैं कि साउथ के सुपरस्टार्स अब पैन इंडिया सुपरस्टार बनते जा रहे हैं, उनका क्रेज़ नॉर्थ इंडिया में काफ़ी बढ़ रहा है, चाहे वो अल्लू अर्जुन हो, चाहे वो रॉकिंग स्टार यश हो, चाहे वो रामचरण हो, एनटीआर हो, थलापति विजय हो या और भी अन्य कलाकार हो, उनका क्रेज़ किस तरीके से पैन इंडिया में फैल रहा है, नॉर्थ इंडिया में काफ़ी क्रेज़ बनते जा रहा है इन सुपरस्टार्स का। तो इसके बाद जो Bollywood के सुपरस्टार, सो कॉल्ड सुपरस्टार थे, उनको थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो चुका है कि हम क्या करें तो करें क्या, और अभी भी इनमें अक्ल नहीं आई, अभी भी एक कॉपी पेस्ट करने में लगे हुए हैं। बात करते हैं 2004 में आई फिल्म मास का। मास फिल्म आपको याद होगी, मास मम मास, तूफान जो उठाता है पैर घुमा के, वो बेहतरीन मूवी मास मूवी जब रिलीज हुई थी तब उसको बहुत प्यार मिला था क्योंकि वो मूवी बहुत बेहतरीन थी। लेकिन उसी साल इस मूवी को हिंदी में डब्ड किया गया, जिसका नाम था मेरी जंग वन मैन आर्मी, जो अभी भी टीवी पर आती रहती है और मैं तो बहुत देखता हूँ उस मूवी को। मेरी favourite, one of the favourite mass movie है वो। मेरी जंग वन मैन आर्मी मूवी एक बहुत बड़ी सक्सेस थी और वो एक शुरुआत थी कि अब साउथ इंडियन मूवी को जब हिंदी में डब्ड किया जाएगा तो उस मूवी को देखने के लिए ऑडियंस भरपूर बैठी हुई है। इसके बाद इंदिरा द टाइगर हिंदी में डब हुई, इसके बाद रोबोट डब हुई, ऐसे करते करते डॉन नंबर वन, जो कि एक बहुत बेहतरीन मूवी है। मैं तो कभी कभी सोचता हूँ कि अगर डॉन नंबर वन अब रिलीज़ हुई होती तो क्या हाहाकार मचाती। मतलब मुझे लगता है कि डॉन नंबर वन अगर अब रिलीज़ हुई होती तो वो सारे के सारे रिकॉर्ड को तोड़कर एक नया रिकॉर्ड सेट कर देती। ऐसा करते करते साउथ इंडियन रीजनल मूवीज़ ने पूरे देश भर में अपनी एक जगह, अपनी एक पहचान बना ली। और दूसरी तरफ Bollywood ने क्या किया, जब Bollywood को लगने लगा कि साउथ इंडियन सिनेमा आगे बढ़ रहा है, साउथ इंडियन फिल्मों को, रीजनल मूवीज़ को जो हिंदी दर्शक है वो देखना पसंद कर रहे हैं, तो Bollywood ने क्या किया, उन्होंने पूरी की पूरी मूवी को कॉपी पेस्ट कर दिया, कलाकार बदल दिए और जो भाषा थी उसको हिंदी कर दिया, बाकी एक एक सीन, एक एक डायलॉग सब कुछ सेम रखा। फलस्वरूप Bollywood को बहुत फायदा हुआ, पिक्चरें हिट भी हुई। लेकिन फिर साउथ इंडियन सिनेमा ने क्या किया, उन्होंने एक बहुत बड़ा स्टेप लिया, उन्होंने ये करना शुरू किया कि हम एक साथ अपनी मूवी को पूरे देश भर में अलग अलग भाषाओं में रिलीज़ करेंगे। तो उन्होंने जिस दिन मूवी रिलीज़ होती थी उनके पर्टिकुलर स्टेट में, एक रीजन में, उसी वक्त वो मूवी हिंदी में डब होके रिलीज़ होती थी बाकी पैन इंडिया में। तो ऐसा करने से जो स्कोप था Bollywood के पास कि हम रीमेक कर देंगे एक साल बाद, कुछ महीने बाद, और जब वो हिंदी रीमेक रिलीज़ होगा तो हमें बहुत सारा पैसा कमाने को मिलेगा। लेकिन साउथ सिनेमा ने इसको भी तोड़कर अपनी मूवी एक साथ पैन इंडिया में अलग अलग लैंग्वेजेस में रिलीज करना शुरू कर दिया। और बात करूं मूवी को कॉपी पेस्ट करने की, तो अभी हाल ही में मूवी रिलीज हुई है चर्सी, सॉरी जर्सी। यार एक्चुअली Bollywood का नाम सुनते ना चरस दिमाग में आ जाता है मेरे। खैर, तो जर्सी मूवी जो रिलीज हुई है जिसमें शाहिद कपूर है, मृणाल ठाकुर है, वो movie as it is copy paste कर दी गई है। जो जर्सी मूवी 2019 में आई थी जिसमें हीरो नानी थे, उस मूवी को as it is copy paste कर दिया है, बस हीरो बदल दिए है और लैंग्वेज हिंदी है। आप सोचिए, जो मूवी जर्सी 2019 में आई थी वो मूवी अभी यूट्यूब पे अवेलेबल है हिंदी डब्ड वर्जन, और लोग उसको यूट्यूब पे फ्री में देख रहे हैं। तो क्यों बंदा, क्यों भला कोई उस मूवी को, हिंदी रीमेक को क्यों देखेगा जब वो मूवी ऑलरेडी यूट्यूब पे फ्री में अवेलेबल है हिंदी वर्जन में। तो मतलब बिल्कुल मेहनत करनी नहीं है, सब कुछ कॉपी पेस्ट करना है। मुझे समझ में नहीं आया कि ये मूवी क्यों रीमेक करी गई है, और रीमेक करना ही था तो थोड़ा बहुत चेंज कर देते, कुछ तो बदलते, कुछ तो उसमें एनहेंसमेंट करते, पूरा का पूरा छाप दिया भाई साहब, पूरा का पूरा। और ऐसा पहली बार तो हुआ नहीं है, इससे पहले भी Bollywood कॉपी पेस्ट करता है साउथ की मूवीज़ को। चाहे हम बात करें वांटेड मूवी की जो कि रीमेक था, मैं तो कभी कभी सोचता हूँ कि सलमान भाई का करियर जो इतना बड़ा हुआ है वो साउथ इंडियन मूवी को रीमेक करने के बाद ही हुआ है। वांटेड से पहले सलमान भाई की सारी पिक्चरें फ्लॉप हो रही थी, लेकिन वांटेड करने के बाद उनका करियर फिर से राइज अप करने लगा। और अभी भी Bollywood वाले रीमेक से बाज नहीं आ रहे हैं। अभी बहुत सारी मूवी है जो रीमेक होके हिंदी वर्जन में आना बाकी है, चाहे वो विक्रम वेधा हो, चाहे वो अपरिचित का रीमेक हो, अभी भी Bollywood रीमेक बनाने में लगा हुआ है। पहली बात तो आप ये समझ लीजिए, जो Bollywood का नाम है वो कॉपी किया गया हॉलीवुड से। हॉलीवुड एक जगह है लॉस एंजलिस में जहां पे बहुत सारे फिल्म स्टूडियो से जहां पे शूटिंग होती है, लेकिन Bollywood में ऐसा कुछ भी नहीं है। Bollywood का मतलब होता है बॉम्बे और हॉलीवुड। जैसा कि आपको पता है कि मुंबई का पहले नाम बॉम्बे था और सारी की सारी पिक्चरें बॉम्बे में बनती थी, इसलिए इसका नाम रख दिया Bollywood, जो कि कॉपी किया गया है हॉलीवुड से। तो कॉपी करने में तो Bollywood नाम से लेकर फिल्मों तक, गानों तक, डायलॉग्स तक, हर चीज़ तक सबसे नंबर वन रहा है। लेकिन अचानक से ऐसा क्या हुआ कि Bollywood का जो क्रेज था, जो किला था, वो धराशायी हो गया है। पहली बात तो 14 जून 2020 के बाद ही Bollywood ख़त्म हो चुका था। Bollywood के प्रति जो प्रेम था, जो क्रेज था, वो धीरे धीरे लोगों की नज़र से उतर गया, लोगों के मन से उतर गया। इसके बाद जो बची कुची कसर थी वो साउथ इंडियन मूवी से निकाल दी।
आपने देखा Pushpa के साथ क्या हुआ था। Pushpa से एक दिन पहले Spiderman no way home release हुई थी। एक हफ्ते बाद 83 मूवी रिलीज हुई थी। Pushpa मूवी ने हिंदी वर्जन में करीब 108 करोड़ की कमाई करी है। वही 83 ने, जिसमें रणवीर सिंह, दीपिका पादुकोण और अन्य कलाकार थे, जो कि एक स्पोर्ट्स बेस्ड मूवी थी 83 वर्ल्ड कप के बारे में। इतनी बड़ी, इतनी हाई बजट मूवी होने के बावजूद भी बहुत मुश्किल से 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर पाई मूवी 83 पूरे इंडिया में। वहीं Pushpa ने जहां हिंदी वर्जन में 109 करोड़ का आंकड़ा छुआ और टोटल इंडिया में जो ग्रॉस कलेक्शन था वो करीब 300 करोड़ था। एक तरफ जहां Pushpa द राइज, जो कि एक रीजनल तेलुगु फिल्म थी जिसने पैन इंडिया में करीब 300 करोड़ का आंकड़ा छुआ, वहीं 83 बहुत मुश्किल से 100 करोड़ का आंकड़ा छू पाई पूरे इंडिया का कलेक्शन मिला के। दूसरी तरफ स्पाइडरमैन नो वे होम का हिंदी डब्ड वर्जन, जी हाँ हिंदी डब्ड वर्जन एक हॉलीवुड मूवी का, उसने करीब 260 करोड़ का बिजनेस किया इंडिया में। तो आप देख सकते हो लोगों ने 83 को सिरे से निकाल दिया, लेकिन स्पाइडरमैन नो वे होम और Pushpa द राइज को भरपूर प्यार दिया। तो इससे एक बात तो साफ है कि bollywood का जो एक क्रेज था वो अब धीरे-धीरे समाप्त होता जा रहा है। और अभी आपने हाल ही में देखा KGF chapter 2, KGF chapter 2 के साथ पहले लाल सिंह चड्ढा क्लैश करने वाली थी, लेकिन आमिर खान को लग गया डर। उन्होंने बोला ना जी ना, हमसे ना हो पाएगा, मैं ये पिक्चर को बाद में रिलीज करूंगा, ठीक है ठीक है। और दूसरी तरफ जर्सी, सॉरी जर्सी मूवी, यार क्या हो गया मुझे, जर्सी मूवी जहां KGF chapter 2 के साथ क्लैश करने वाली थी, उस क्लैश को टालते हुए एक हफ्ते बाद जर्सी मूवी को रिलीज़ किया गया। लेकिन इसके बावजूद भी जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी ठंडा है, लोग मूवी को देखने आ नहीं रहे हैं, शो हाउसफुल नहीं जा रहे हैं, 50% से भी कम ऑक्यूपेंसी है थिएटर्स में, और जो रिव्यूज़ है वो भी काफ़ी मिक्स्ड मिल रहे हैं। तो ये बात तो साफ है कि जर्सी मूवी भी चलने वाली है नहीं। तो कुल मिला के ये आंकड़े, ये बातें आपको ये साफ-साफ दिखा रही है कि bollywood का जो किला है, इसमें काफ़ी घमंड था इनको, वो अब धराशायी हो चुका है। रीजनल फिल्में जो है ओवरटेक कर रही है। अब इंडियन सिनेमा को सिर्फ bollywood के नाम से नहीं जाना जाता, अब इंडियन सिनेमा को रीजनल फिल्मों के नाम से जाना जाता है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और बाकी लोगों तक शेयर कर सकते हैं ताकि बाकी लोग भी अवेयर हो। तब तक के लिए धन्यवाद।